Hello and welcome friends. कभी कभी हमारे पास बहुत सारे नाम आ जाते हैं Microsoft Access में और जब उनको काउंट करना होता है तो प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसको ऐसे काउंट करेंगे, उसको लिख करके कैसे आप काउंट कर सकते हैं उसी के बारे में बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले तो ये जो क्वेरी बनाई है उसको मैं सेव करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसे स्टूडेंट क्यू के नाम से सेव करता हूँ, स्टूडेंट क्वेरी। तो ये हो गया स्टूडेंट क्यू, क्यू यानी क्वेरी। तो ये स्टूडेंट क्यू के नाम से सेव कर दिया। अब हम क्या चाहते हैं, हम यहाँ से चाहते हैं ना कि हम एक क्वेरी डिजाइन में जाकर के और ये जो क्वेरी हमने बनाई उसको ले करके और यहाँ पे ये देखिए, ये जो है ना, ये जो क्वेरी है इसको काउंट करें। तो काउंट करने के लिए यहाँ से क्राइटेरिया के अंदर जाकर के आप count function को यूज कर सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ टोटल पे गए, जैसे ही टोटल पे जाएंगे यहाँ ग्रुप बाई आएगा, देख सकते हैं। अब यहाँ पे जाएंगे ना तो यहाँ पे आपको काउंट मिलेगा और यहाँ से जाकर के सीधा आप काउंट कर लेंगे और यहाँ से जैसे ही फिनिश करेंगे तो यहाँ टोटल नंबर आ जाएगा, ठीक है। ये आपको I hope की बात समझ में आ रही होगी कि ये कैसे करना है। लेकिन